जैहें सातियो स्वागत है आपका Self Study Classes YouTube चैनल में दोस्तो मैं आपको बता दूँ कि 26 तारीक को यानि कि 26 सितंबर को आपका जो है MPTED का एक्जाम है दोस्तो उसके लिए आपने अपना आकलन किया अभी से कि नहीं किया दोस्तो परिक्छा एप पर model paper उपलब दें जैसे आपकी परिक्छा में 150 नमबर के paper आना है बैसे ही परिक्छा एप पर model paper उपलब दें और 150 नमबर से आपकी कितने नमबर आ रहे हैं इसका आकलन आप कर लोएं बहुत सारे बच्चों ने दोस्तो यह test series लगाई है तो आप भी परिक्षा है अपकी test series लगाएं और selfsc40 coupon code यूज करें तो 40% आपको off मिल जाएगा ठीक करेंगे आज का पहला प्रसने सबसे पहला प्रसने है कि कोई बस तू क्या है और हम उसके साथ कैसे बेवार करते हैं इस विसाय में उससे जोड़े मानसिक प्रिती रूप या विचार को क्या कहा जाता है ठीक है बिकल्प एक है निर्मान नेटवर्क इसकीमा या फिर सरचना तो चार बिकल्पों में से एक कचैन आपको करना है तब आपका बिलको सही आंसर होगा दोस्तों इसकीमा इसकीमा यानि कि जो बिकल्प नमबर आपका तेन है वो सही हो जागा कोई बस तू क्या है और हम उसके साथ कैसे बेवार करते हैं इस बिसाय में उससे जुड़े मानसिक प्रिती रूपय अबिचार को कहा जाता है इस कीमा ठीक हैं अंगला कोस्चन देख लेते हैं प्रगतिसील सिक्षा की जनक कौन मान जाते हैं जान डीवी, फ्रावेल, जीन प्याजे या फिर इन मैंसे कोई नहीं प्रगती सील सिक्षा की जनक आपको बताना है प्रश्न किरमां के दो को आंसर तब आपका बिलकुँ सही आंसर आया है जान डीवी यानि कि जो बिकल्प नमबर एक है वो सही हो जाएगा प्रगती सील सिक्षा की जनक कौन है जान डीवी साब एक नमबर राइट हो जाएगा ठीक है अंगला कॉस्चन देख लेते हैं प्याजे ने छमताओं और योगताओं को क्या नाम दिया है प्याजे ने छमताओं और योगताओं को क्या नाम दिया है schema, आत्मसाथ करण, एहम के अंद्रभाव या इन में से कोई नहीं तब आपका right answer क्या हो जाएगा दोस्तों schema, schema यानि कि जो बिकल्प नमर एक है वो बिल्कुल सही हो जाएगा प्याजे ने छमताओं और योगताओं को क्या नाम दिया है तो क्या नाम दिया है? schema, schema यानि जो बिकल्प नमर एक है वो बिल्कुल सही है ठीक है? अंगला question देखो, खालिस्तान बुद्धी मता तीब्रतर बेकास से जुड़ी हुई है मन्द बुद्धी, मध्यम बुद्धी, उच्च बुद्धी या फिर इन में से कोई नहीं तब आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा उच्च बुद्धी, उच्च बुद्धी यानि कि वेकल्प नमर जो तीन है वो सही हो जाएगा, है ना? उच्च बुद्धी मता तीब्रतर बेकास से जुड़ी हुई है ठीक है, प्रश्च बुद्धी मता पिता की वेकल्प नमर जो तीन है वो बिल्कुल सही यहां पर हो जाएगा अंगला कॉस्चन देख लेते हैं दोस्तो अधिगम सिद्धान्त माता पिता की भुमिका को उनके बच्चे के विकास में कैसे चिन्नित करते हैं? अधिगम सिद्धान्त माता पिता की भुमिका को उनके बच्चे के विकास में कैसे चिन्नित करते हैं? पिर सीख्चकों के रूप में, भागीदारों के रूप में या फिर समर्थकों के रूप में? प्रश्निक रमांग 5 का उत्तर हमें लिखना है आपर अधिगम सिद्धान्त माता पिता की भुमिका को उनके बच्चे के विकास में कैसे चिन्नित करते हैं? तो वो करते हैं पिर सीख्चकों के रूप में एक नमबर आपका विल्कु सही है अंगला है एक समूग के समाजमिती विसलेशन का उपियोग ब्यक्ति को खालीस्तान विधी के रूप में मापने के लिए किया जाता है तो किस विधी के रूप में मापने के लिए किया जाता है प्रेक्षन, वस्तूनिस्ट, व्यक्तिनिस्ट या इन मैंसे कोई नहीं एक समूव के समाजमिती बिसलेशना का उपयोग व्यक्तित्त को विधी के रूप में मापने के लिए किया जाता है तब आपका बिलकुश सही आंसर होगा क्या वस्तूनिस्ट वस्तूनिस्ट विधी के रूप में मापने के लिए किया जाता है यानि कि जो बिकल्प नमबर आपका 2 है वो बिलकुश सही होगा अंगला question देख लेते हैं चात्रों के अधियम के परिणाम के बिसाय में आकलन को खालिस्तान मूल्यांकन की रूप में माना जाता है बेंचमार्क मूल्यांकन, निदान, रचनात्मक मूल्यांकन या इन में से कोई नहीं चात्रों के अधिगम के परिडाम के बिसाय में आकलन को खाली इस्तान मूल ल्यांकन की रूप में जाना जाता है तब प्रश्न किरवान साथ का आपका विल्कुल सही आंसर होगा निदान मूल ल्यांकन आकलन को निदान मूल लेंकन के रूप में जाना जाता है यहनि कि जो विकल्प नम-मर आपका 2 है वो विल्कूल सही हो जाएगा यहां पर अंगला कॉस्चन है दोस्तो निमन निमन में असे कौन वाई प्रेड़ा का उधार्न नहीं है वाह प्रेणा का उधारन नहीं है बताना है चार विकल्प है बेतन, प्रिसंसा, जुनून या पदुन नती कौन वाह प्रेणा का उधारन नहीं है जब आपका बिल्कु सही आंसर होगा जुनून यानि कि विकल्प नमबर जो तीन है वो बिल्कु सही वाय प्रेणा का उधारन नहीं है ठीक है वेतन प्रसंसा और पदोन नती ये वाय प्रेणा का उधारन जबकि जुनून नहीं है ठीक है अंगला कॉस्चन देख लेते हैं निम्न मैसे कौन सा सिद्दान्त इस समझ को संदर्वित करता है कि वस्तुएं तब भी मौजूद रहती हैं जब उन्हें देखा या अनुभाव नहीं किया जा सकता तो आपको बताना है, कौन सा सिद्धान्थ इस समझ को संदर्वित करता है मन का सिद्धान्थ, जीववाद का सिद्धान्थ, वस्तु इस्थायत्तो का सिद्धान्थ, या इनमेसी नहीं तब आपका बिल्कुर स्थायत्तो का सिद्दान्त जो है इस समझ को संदर्वित करता है कि वस्तुएं तब भी मौझूद रहती हैं जब उने देखा या अनुभाव नहीं किया जा सकता एक आय का सिद्दान्त है वस्तु इस्थायट यानि जो विकल्प नमर आपका तीन है वो विल्कुर सही होगा ठीक है अंगला क्वस्चन रेको थांडाय के प्रेतने वंतुर्टी सिद्दान्त ने खालिस्तान के महत पर जोड़ दिया है तो कौन से महत पर दिया है ठांडाय का प्रेतने वंतुर्टी का सिद्दान्त आपने पड़ा है कभी-कभी ऐसा भी पूछा जाता है कि प्रेतने वंतुर्टी का सिद्दान्त किस ने दिया है तब आपका उत्तर होता है थांडाइक ने लेकिन प्रेतने वंतुर्टी के सिद्दांद ने किस पर महत्तु दिया है प्रेणा पर दिया है और उसकार पर दिया है प्रसंसा पर या पिर दंड पर प्रश्निक्रमांक 9 तब आपका बिल्कुछ सही आंसर हो जाएगा दोस्तों प्रेणा पर काई पर दिया है थांडाइक जो प्रेतने वंतुर्टी का सिद्दांद है इन्होंने प्रेणा पर महत्तु दिया है अंगला कॉस्चन देख लेते हैं दंड और प्रोसाहन के घटक हैं बियोहारबाद सिद्दांद, मानावताबाद सिद्दांद, डिजाइन आधारत अनुसंधान विदी ये सन्योजक्ता का सिद्दांद दंड और प्रोसाहन के घटक हैं तो कौन है प्रेणिक्रमांक 10 तो आपका बिल्कु सही आंसर क्या हो जाएगा बियोहारबाद सिद्दांद, बियोहारबाद यानि जो बिकल्प नमबर एक है वो बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है दंड और प्रोशाहन खालिस्तान के घटक हैं तो किसके घटक हैं बियुहरवाज सद्धान्थ की एक नमबर आप विल्कु सहिए अंगला क्वेस्चन देखते हैं समान लिंग मित्रता खालिस्तान की दोरा प्रवलित होती है किसके द्वारा होती प्रारंबिक बच्पन, प्रारंबिक किसोरा वस्था, माद्ध बच्पन या फिर मद्ध किसोरा वस्था समान लिंग मित्रता खालिस्तान के द्वारा प्रवलित होती है तो प्रश्न क्रमांग के 11 का आपका उत्तर हो जाएगा प्रारंभिक के सौरा वस्था क्यानि कि जो 2 नंबर है वो विलकुpl सही है ठीक है समाल लिंग में तरता प्रारंभिक के सौरा वस्था के दोरा प्रवले तो होती है अंगला कोस्चेन देख लेते हैं किसी भी परिस्तिती में समायुजित होने वाले बच्चों के लचीलेपन को खालिस्तान के रूप में जाना जाता है। तो प्रश्न किर्मां के जो वारा है और इसका उत्तर हो जाएगा धलन सीलता धलन सीलता यानि जो चार नम्मर है वो चार नम्मर यहाँ पर बिल्कु सही होगा। ब्रद्धी और बिकास का अध्यन करने का आपको बताना है सर्वोत्तम जो बिदी है वो कौनसी है रश्न क्रमांक 13 तब आपका बिल्कु सही आंसर होगा बिकासातमक बिदी बिकासातमक यानि की जो टू नम्मर है वो बिल्कु सही हो जाएगा। सर्वोत्तम जो तरीका है वो कौनसा है विकासातमक बिदी अंगला कोस्चन देख लेंगे दोश्तों आवस्तक्ताओं का पदानुक्रम प्रेणा का एक महत्पून परिपेक्ष है जिसे इनके द्वारा पृतिपादित किया गया। आपको बताना है आवस्तक्ताओं का पदानुक्रम प्रेणा का एक महत्पून परिपेक्ष है जिसे किस के द्वारा पृतिपादित किया गया। मासलो, प्याजे, पाउलाओ या फिर फ्राइड के द्वारा अवस्तक्ताओं का जो सिद्दान्त है बो किस के द्वारा पृतिपादित किया गया। जो हमें जानकारी को मानने करने में मदद करती है मूल्यांकन, अपसारी चिंतन, अभी सारी चिंतन या फिर संग्यान। कौन सी कारविदी हमें जानकारी को मानने करने में मदद करती है प्रश्न किरमंग 15। तो आपका बिल्कुश सही आंसर होगा दोस्तो मूल्यांकन मूल्यांकन ऐसी कारविदी है जो हमें जानकारी को मानने करने में मदद करती है मूल्यांकन ठीक है एक नम्मर आपका सही होगा अंगला क्वेस्चन है दोस्तों बाल के अंदर सिक्षा में बच्चों को जो सीखना चाहिए बहनिमना अनुसार आखना चाहिए गतिविदियों के माध्यम से उनके परिच्छा परिणामों के अंकों से बच्चे की योगता, रुची और पिछले अनुभव के आधार पर अधिक रमांक सोला तब आपका बिल्कुश सही आंसर क्या होगा बेकल्प नम्मर तीन बच्चे की योगता, रुची छमता और पिछले अनुभव के अनुसार जो है आकना चाहिए तीन नम्मर आपका यहां पर बिल्कुश सही होगा अंगला क्वेस्चन देखो बाल के अं आम तोर पर निम्न सामिल होता है, क्या होता है तुरंतिया मौके पर मूल्यांकन, कोई मूल्यांकन नहीं, अधिक योगातमक मूल्यांकन या फिर अधिक रचनातमक मूल्यांकन, बाल के अंदर सिक्चा में आम तोर पर निम्न सामिल होता है, तब आपका बिल्कुश सही आं सराया है अधिक रचनातमक मूल्यांकन यानि जो बिकल्प नमबर आपका चार है वो सही हो जाएगा बाल के अंदर सिक्षा में आमतोर पर क्या सामिल होता है अधिक रचनातमक मूल्यांकन चार नमबर ठीक है अंगला कोस्चन देख लेते हैं सब्द सामंजस किस से संबन्दे थे व्यक्तित्तो से मनोबरती से बुद्धी से या फिर प्रेणा से सब्द सामंजस किस से संबन्दे थे तब आपका प्रश्ण किरवांक अठारा का बिलकुष सही आंसर होगा व्यक्तित्तु से संबन्देत है सब्द सामंजस किसे संबन्देत है व्यक्तित्तु से अंगला question देखो मानव सरीर में सबसे छोटी हड़ी यानि steps कान के खालिस्तान होती है कान के अंदर, कान के वीच में, वाहर या इनमे से कोई नहीं मानव सरीर में सबसे छोटी हड़ी यानि steps कान के कहां पर होती है प्रश्ण किरवांक उन्नीस तो आपका विलकुष सही आंसर होगा दोस्तों वीच में कान के कहां पर होती है, वीच में यानि two number विलकुष सही हो जाएगा अंगला question देखो, बुद्धी मता और परियावरन बुद्धी मता, खालिस्तान और परियावरन दोनों का एक उत्पात है संस्कृति का, शामुदाय का, आनुवानसिक्ता या फिर समाज का बुद्धी मता, खालिस्तान और परियावरन दोनों का एक उत्पात है किसका उत्पात है? तो आपका बिलकुष सही आंसर हो जाएगा आनुवानसिक्ता ठीक है, आनुवानसिक्ता का जो है उत्पात है बुद्धी मता खाली इस्तान और परियावन दोनों का उत्पात है तो किसका बुद्धी मता अनुवान सिखता और परियावन दोनों का उत्पात है ठीक है तो यहाँ पर हमने 20 प्रशन देखे दोस्तों अब आपको जो है एक प्रशन बताना है कौनसा प्रयास एबं किस ने दिया ठीक है इस question का answer आपको comment में बताना है और वीडियो को सभी लोग like करेंगे और 20 प्रस्ण में ऐसे आपने कितने प्रस्ण सही किये हैं जदी-जदी से इमांदारी से सभी लोग comment में लखें फटा-पट से इस प्रकार के जो आपकी सीरिज है उन्दरंतर चलेगी और पार्ट में चलेगी पार्ट एक पार्ट टू ठीक है 20 प्रस्ण पर हर वीडियो में हम चर्चा करेंगे MPTET ग्रेट तीन वालों के लिए, RET वालों के लिए, CTET वालों के लिए और जो भी TED से सम्मंदेत हैं जहां भी वालों कास मनुविज्यान पूछा जाता है ठीक है और Self-Study Classes विस समिच जैन YouTube चैनल पर आप सभी लोग बने रहें और आपको Instagram से जुड़ना है Instagram से जुड़ने के लिए आपको सर्च करना है समिच जैन Self-Study Classes WhatsApp नमबर दिया है तो कोई भी डाउट किलियर कर सकते है ठीक है Facebook पर समिच जैन सर्च करना है Twitter पर भी समिच जैन और Self-Study Classes विस समिच जैन इस चैनल पर आपके लिए करेंगे तो उपर चैनल खुलेगा और पिले लिस्ट सामने आएगी तो पूरी की पूरी प्ले लिस्ट अलग अलग बनी है परियावन की वालविकास की सारी की सारी ठीक है टेलिग्राम ग्रूप से अवस्ट जुरना है सेर्च करना है IAS Study Trip और जोईन हो जाना है ठीक है बहुत बढ़िया सभी के लिए बहुत बहुत दन्रबाद सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को भी दबाना है ठीक है वीडियो कैसा लगा जदी जदी से बताना है कमेंट में और वीडियो को सेर जरूर किया करें आप लोग सेर नहीं करतें तो अपने साथियो अपने मित्रों तक सभी के लिए